मैं भावेश सबसे पहले बड़े छोटे में आपसे समझना चाहूंगी, वो नीतीश कुमार जो जाति बता रहे हैं, जाति गिन रहे हैं, जो इंडिया गठबंधन की नींव रख रहे हैं, ऐसा क्या हो गया कि सिर्फ तीन फीसद लोग उनके फेवर में, उनकी कोई चाल काम नहीं कर पाई। हर्षवर्धन जी भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, वरिष्ठ पत्रकार। क्या उनकी कोई भी रणनीति लोगों को पसंद नहीं आ पा रही है या उन्होंने सिर्फ ओवर कॉन्फिडेंस में आके सब कर दिया?
इसकी दो वजह है। एक तो वजह है ये जो सर्वे है ये देशव्यापी है, पूरे सिर्फ बिहार को फोकस करते हुए हमने नहीं किया। यदि सिर्फ बिहार में जाएंगे तो हो सकता है कि आंकड़ा लगभग बीस के परसेंट के आसपास हो, तो पूरे पूरे इंडिया में जाएंगे लगभग 52 परसेंट जो मंडल कमीशन की रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग जो ओबीसी है उसको फोकस करते हुए हमने इसको बैकग्राउंड बनाया था, तो उसकी वजह से ये आंकड़ा तीन परसेंट दिख रहा है। दूसरी बात यह है कि ओबीसी प्लस ईबीसी एक सुविधा की तरह जोड़ने की कोशिश की गई है। आप नीतीश कुमार को देखेंगे, नीतीश कुमार जब ये ईबीसी वर्ड उन्होंने जब बनाया था तो इसकी जो इसके बैकग्राउंड में ये था, राजनीति थी कि वहाँ पे जो बिहार में जो यादव डोमिनेंट जो कास्ट है और उसको टारगेट करने के लिए, उसको साइलेंट करने, पॉलिटिकली साइलेंट करने उन्होंने एक ईबीसी ग्रुप बनाया था। अब आप उसी ईबीसी को अपना हथियार बनाना चाहते हो, लेकिन सवाल ये भी पूछा जाएगा कि ईबीसी को रिप्रेजेंटेटिव देने के लिए आपके पास ऐसा नेता कौन सा है, कौन सी ऐसी ईबीसी नेता है जो आपको संसद में या विधानसभा में आपके लिए लीड करेगा या आपके लिए वोट जुटाएगा। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए ईबीसी अभी तक मुझे लगता है, आप देखिए जब पूरे जातिवाद जातिवार आंकड़ा देखें देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि ईबीसी के मामले में नीतीश कुमार हो या फिर आरजेडी हो, दोनों की पार्टियों के पास बड़े नेता नहीं है, क्राउड पुलर नहीं है, वोट जुटाने वाले नेता नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे देखेंगे कि जब ओवरऑल देखेंगे तो इन सब के पास जो है वोट परसेंटेज नहीं है। हो सकता है कि अभी माहौल बने, कुछ टाइम लगेगा क्योंकि कल ही डेटा है, तो आगे आने वाले दिनों में हो सकता है कुछ आंकड़ा चेंज हो, लेकिन फिलहाल जो आंकड़ा है वो इसी के आसपास है।
यानी नीतीश कुमार के लिए बहुत ज्यादा खुश करने वाले आंकड़े नहीं हैं। नीतीश के साथ साथ एक और बड़ा चेहरा जो सबसे ज्यादा ओबीसी की बात करते हैं वो है अखिलेश यादव का। हम अखिलेश यादव के बारे में भी आपको बताते हैं कि हमारा ये सर्वे क्या कहता है। अखिलेश यादव को लेकर जब ओबीसी वर्ग से सवाल पूछा गया तो सिर्फ पांच परसेंट ओबीसी वर्ग के लोग ऐसे रहे जिनकी पसंद अखिलेश यादव हैं। हर्षवर्धन जी, मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मेरे साथ यहां पर आ जाएं। हम अखिलेश यादव की चर्चा कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य लोकसभा विधानसभा सीटों के लिहाज से। ओबीसी की बात करते हैं अखिलेश यादव, पीडीए की बात करते हैं अखिलेश यादव। यादव एक बड़ा तबका है जो उनके वोट बैंक के तौर पर माना जाता है, लेकिन सिर्फ पांच परसेंट लोग हैं पूरे देश में ओबीसी में जो अखिलेश यादव को प्राइम मिनिस्टर बनते हुए देखना चाहते हैं। हर्षवर्धन जी, सबसे बड़ी वजह क्या है? क्या अखिलेश यादव सिर्फ एक जाति विशेष के नेता बनकर रह गए हैं?
नहीं, मुझे लगता है कि ये जब अभी अखिलेश यादव देख रहे होंगे तो शायद उनको बड़ी निराशा हाथ लगेगी, लेकिन ये निराशा उनकी तैयार की हुई है।
मुलायम सिंह यादव ने जिस ओबीसी अम्ब्रेला को उत्तर प्रदेश में एक सफल राजनीतिक कहें कि मंत्र की तरह इस्तेमाल किया, उसको अखिलेश यादव पूरी तरह से गंवा बैठे हैं। देश का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश, और उस 80 लोकसभा सीटों वाले राज्य में अगर सिर्फ 5% उनको दम मिल रहा है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये कि ओबीसी में से गैर यादव सारे के सारे वोट दूसरी पार्टियों में जा रहे हैं। अब दूसरी पार्टियों में जा रहे होते जो शायद गठजोड़ का हिस्सा होता, कांग्रेस होती, कोई और पार्टी होती, तो शायद उनके लिए थोड़ी राहत की बात होती। लेकिन अभी मुश्किल यह है कि वो सारे के सारे वोट यहां से निकलकर भारतीय जनता पार्टी के पास जा रहे हैं। और ये अखिलेश यादव की राजनीति के लिए, जिस राजनीतिक विरासत को मुलायम सिंह यादव की विरासत को संभालते हैं, उसके लिए ये बेहद निराशाजनक है। उनको नए सिरे से सोचना चाहिए कि वो कहां गड़बड़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनके साथ लोग आ नहीं रहे, और वो विधानसभा चुनाव में दिखता है, लोकसभा चुनाव में दिखता है।
बिल्कुल, देखिए ये आंकड़ा तो अखिलेश यादव को निराश करने वाला है, लेकिन एक और नाम है जो सबसे ज्यादा चर्चाओं में रहता है, चर्चा होती है अरविंद केजरीवाल की, जो घूम घूम कर अपने आप को कट्टर ईमानदार भी बताते हैं, जो अपनी फ्री वाली पॉलिसी का जिक्र करते हैं। जब अरविंद केजरीवाल को लेकर सवाल पूछा गया ओबीसी वर्ग से, जो जो आंकड़े आए हैं वो हम आपके सामने रखेंगे। अरविंद केजरीवाल को पसंद करने वाले भी सिर्फ तीन फीसद लोग हैं। ओबीसी वर्ग में सिर्फ तीन फीसद लोग ये कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल को प्रधानमंत्री बनना चाहिए। हालांकि इंडिया गठबंधन में ये भी एक चेहरा है जो अपने आप को प्रधानमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट करते हैं और सबसे ज्यादा फ्री की सेवा देने वाली बात करते हुए अरविंद केजरीवाल नजर आते हैं। लेकिन फिलहाल ये जो आंकड़ा है ये बहुत ज्यादा अरविंद केजरीवाल के फेवर में तो नहीं है, क्योंकि सिर्फ तीन फीसद ओबीसी को ऐसा लगता है कि अरविंद केजरीवाल को प्रधानमंत्री बनना चाहिए। विजय त्रिवेदी जी, क्या वजह है इसके पीछे? अरविंद केजरीवाल सिर्फ तीन परसेंट एक्सेप्टेंस, जो कट्टर ईमानदार भी हैं, सबसे ज्यादा पढ़े लिखे हैं, फ्री की सेवा देते हैं, उसके बावजूद एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं लोगों ने।
नहीं, जो अरविंद केजरीवाल साहब हैं उनकी जो इमेज है वो एक तो पिछड़े दल की, पिछड़े ग्रुप की, कम्युनिटी की नेता की नहीं है। पहली बात, सबसे बड़ी बात है, वो एक मिडिल क्लास एस्पिरेशनल जो वोटर है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो ओबीसी उनके साथ वैसे भी नहीं आ सकता। अभी तो आप जो लोग जिनको आप ओबीसी का लीडर मान रहे हैं अपने सर्वे में, नीतीश कुमार जी को और अखिलेश यादव, उनके साथ भी ओबीसी नहीं है, क्योंकि वहाँ ओबीसी और ईबीसी बनने से केवल अखिलेश यादव तो केवल यादवों के नेता रह गए, जो मुलायम सिंह यादव पूरे ओबीसी ग्रुप और मुस्लिम के नेता माने जाते थे। एक ज़माने में तो उन्हें मौलाना मुलायम, मुल्ला मुलायम कहा जाता था, तो वो MY group के लीडर थे। ऐसे ही लालू यादव थे, लेकिन नीतीश कुमार भी MY group के लीडर नहीं है, अखिलेश यादव भी नहीं है। तो अरविंद केजरीवाल की तो इमेज ही ओबीसी के साथ कनेक्ट नहीं होती है। वो एक शहरी जो वोटर है उसके साथ कनेक्ट करते हैं और एक एस्पिरेशनल वोटर के साथ करते हैं जो मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास के साथ आता है। तो ओबीसी उनको ओबीसी को वो रिप्रेजेंट ही नहीं करते। उनकी पार्टी भी उस तरह का जो काम करती है, जो एजिटेशन करती है, जो मूवमेंट कर रही है, उसमें भी उनका फोकस ओबीसी पर कभी नहीं रहा। और इंडिया गठबंधन में भी उन्हें कोई ओबीसी लीडर के तौर पर नहीं देखता। भाई यदि तीन परसेंट वोट उनको ओबीसी दे रहा है तो ये मेरे ख्याल से बेहतर इमेज है उनकी कि फिर भी तीन परसेंट लोग उनके साथ दिखाई दे रहे हैं।
बिल्कुल।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।